MATLAB जो हैाव हमें K Tools और Functions पर provide करता है जिसके अंदर हम अपना Data प्लॉट कर सकते हैं यानि के हम अपना Data visualize कर सकते हैं उसके अंदर हम 2D plot कर सकते हैं, 3D plot कर सकते हैं, bar graph draw कर सकते हैं, pipe chart draw कर सकते हैं और भी कई options given हैं अगर आप चेक करना चाहते हैं कि MATLAB कौन कोंसे functions या tools प्रोवाइड करता है तो आप वो उनकी website पे भी जाके देख सकते हैं उसके लिए सबसे पहले आपको उनकी website पे जाना होगा matworks.com जब यह website खुल जाए तो उसके अंदर आपको sport पे क्लिक करना होगा sport के अंदर जाके आपको documentation पे क्लिक करना होगा documentation के अंदर जाके आपको matlab पे क्लिक करना होगा जब आपके पास यह page खुल जाए तो उसके अंदर आपको graphics पे क्लिक करना होगा graphics पे क्लिक करने के बाद आपके पास यह वाला page open हो जाएगा इसके अंदर आप 2D और 3D plot पे क्लिक करेंगे. तो ये categories हैं, हम अपने data को visualize कर सकते हैं या plot कर सकते हैं. मैं यहाँ पर सबसे पहले line plot पे क्लिक करता हूँ. Line plot के अंदर आप 2D plot कर सकते हैं, 3D plot कर सकते हैं और भी कई functions provide हैं. Simple method plot पे क्लिक करता हूँ. plot पर click करने के बाद आप देख सकते हैं कि आपके पास यह वाला page open हो जाएगा और उसके अंदर आपको यहाँ पर syntax शोग कर रहा है और उस command या function की description शोग कर रहा है और उसकी मुकलिफ examples भी आपको दीवी है तो चलिए हम simple plot की command यूज़ करते हैं और हम देखते हैं कि हम अपना data किस तरह visualize कर सकते हैं plot की command यूज़ करने से पहले मैं आपको एक और command के बारे में बता देता हूँ अगर आपको किसी command या function के बारे में तोरी सी details चाहिए या फिर आप देखना चाहते हैं कि उस command या function का क्या syntax है उस command या function के अंदर हम क्या input लेख सकते हैं और उस function और command का क्या काम है तो simply आपको यहाँ पर help लिखना होगा और आगे जिस function या command के बारे में आपको detail चाहिए तो आप उस command या function का name लिखेंगे मैं यहाँ पर plot enter करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि मेरे पास यहाँ पर plot command की details आगे उसका syntax और हम उसके अंदर क्या input ले सकते हैं और graph हम किसना draw कर सकते हैं और end पर उसने मुझे एक example भी देवी है तो चलिए शुरुआत करते हैं plot से जब भी आपको two dimension के अंदर graph plot करना होता है तो उसके लिए आपको दो चीज़ों की ज़रुद होती है एक आपको x-axis पर points चाहिए होते हैं और दूसरा आपको y-axis पर point चाहिए होते हैं यहाँ पर मैं एक point शोग कर रहा हूँ मुझे इस point की position शोग करने के लिए एक x-coordinate की ज़रुद परिए हो दूसरे y-coordinate की मैं आपको एक simple सी example matlab में दखाता हूँ कि हम किसना plot यूज करते हैं मैं यहाँ पर दो variables लेता हूँ एक x-coordinate के नाम से दूसरा y-coordinate के नाम से अब मैं plot की command यूज करता हूँ यहाँ पर मेरे पास plot होगी है जो मेरे points दिये थे अगर आप इसको click करेंगे यह dog figure one तो यह इस tabs के अंदर चला जाएगा आप चाहें तो इसको कहीं भी place कर सकते हैं मैं फिलाल इसको यहीं पर रहने देता हूँ यह graph कैसे plot हुआ आप देख सकते हैं कि सबसे पहले मैंने x-coordinate name का variable एक declare करा है उसके अंदर मैंने row vector store करा है इस row vector का क्या size है 1 x 5 आप यहाँ पर एक और चीज़ भी देख सकते हैं कि मैं किसी variable के अंदर row vector किस तरह store करा सकता हूँ सबसे पहले मैं variable name लिखूंगा फिर is equal to और square brackets के अंदर मैं values लिखूंगा row vector की इसी तरह मैंने y-coordinate का भी एक variable name declare करा है और उसके अंदर भी मैंने 5 values store करा है आप देख सकते हैं कि दोनों का जो size है वो 1 x 5 है plot की command के अंदर हमेशा जब आप x और y-coordinate एंटर करते हैं तो आपको दोनों का size same रखना पड़ते हैं अगर दोनों का size same नहीं होगा तो वो आपको वहाँ पे syntax error देदेगा plot की command के अंदर सबसे पहले आप x-coordinate लिखते हैं और comma के बार आप y-coordinate लिखते हैं plot की command क्या करती है plot की command ये करती है कि जो आपने x-coordinates दिये हुए यहाँ पे जिसना मैंने x-coordinate दिया हुए 1,2,3,4,5 तो वो सबसे पहले first index पे जो value पढ़ी है वो उठाती है और उसको x-axis पे place करती है और जो y-coordinate के अंदर first index पे value पढ़ी है वो y-axis पे लेती है इसी तरह वो अपना second point लेती है x-coordinate के अंदर second index पे जो value पढ़ी है वो और y-coordinate के अंदर second index पे जो value पढ़ी है वो और ये सलसला चलता रहता है जब तक सारे indexes से points नहीं उठा लेते है और इसी तरह पे हमारे प x-axis पे 1 और y-axis 10 इसी तरह x-axis पे 2, y-axis पे 11 अब हम एक simple sine wave draw करते हैं 0 से 2 pi हम कैसे करते हैं पहले मैं इसको clear कर देता हूँ पहले मैं यहाँ पर commands लिख लेता हूँ और फिर बार में मैं आपको explain करता हूँ कि यह कैसे हुआ है बार में आपको करते हुआ मैं वाल शीकार साथ कर ईकलते हुआ है मैंने यहाँ पर x coordinate name का variable declare कर रहा है और उसके अंदर मैंने row vector store कर रहा है जिसका size है 1 x 50 यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने command use की है lin space तो मैं सबसे पहले आपको थोड़ा सब बता देता हूँ कि lin space क्या होती है lin space के अंदर आप 3 values देते हैं इसको सबसे पहले आप देते हैं starting point यहाँ पर मैंने 0 दी भी है फिर आप ending point देते हैं जो के 2 pi है और matlab के अंदर जब आप pi pi लिखते हैं तो automatically matlab इसको 3.14 consider करते हैं और फिर तीसरी जो value आप enter करते हैं वो starting से लेके ending point तक उतने points generate करके देता है यहाँ पर मैंने 50 लिखा है तो यह मुझे 0 से लेके 2 pi तक 50 points generate करके देता है लिए space मुझे basically points generate करके देती है starting से ending point तक तो यहाँ पर 0 से लेके 2 pi तक मैंने 50 points लिए हैं और मैंने x coordinate name variable के अंदर मैंने store करा दे आप यहाँ पर देख सकते हैं कि x coordinate के अंदर मेरे पास 50 value store होगी है अब मैंने command अगली जो लिखी है वो है y coordinate is equal to sign bracket में x coordinate मैं x coordinate के हर index पे जो value पढ़ी है उसका sign लेके y coordinate के अंदर store करा रहा हूँ यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने x coordinate के first index पे जो value पढ़ी है 0 उसका मैंने sign लिए है और उसका जो answer निकला है वो मैंने y coordinate के first index पे store करा दी इसी तरह x coordinate के जो second index है उसके जो value पढ़ी है उसका मैंने sign लिए है और मैंने y coordinate के second index पे store करा दी और इसी तरह मैंने तमाम 50 जो values हैं X coordinate के अंदर उन सब का sign लेके Y coordinate के अंदर store करा दे अब आप देख सकते हैं कि मैंने plot की command यूज किये उसके अंदर मैंने X coordinate दी और Y coordinate और आप देख सकते हैं कि मेरे पास एक sign wave बन गई है अगर आप चाहें तो आप अपने graph का color भी change कर सकते हैं यहाँ पर मेरे पास blue line के अंदर sign wave बारी है तो मैं चाहूँ तो इसका color change कर सकता हूँ और मैं चाहूँ तो मैं यहाँ पर line के बज़े यहाँ पर dots भी show कर सकता हूँ यहाँ पर मैं आपको दखाता हूँ यह किसरा कर सकते हैं अगर आप help plot लिखते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं क्याकर मैं यहाँ पर थोड़ा से उपर करता हूँ यहाँ पर आप देखें तो मैं चाहूं तो मैं blue color में भी graph draw कर सकता हूँ green, red और यहाँ पर आपको different colors हो रहे हैं और साथ ही मैं यहाँ पर line के बज़ाए points ले सकता हूँ circle ले सकता हूँ, x mark ले सकता हूँ और भी यहाँ पर कई sign given है इसी के साथ मैं चाहूं तो line जो है मैं solid भी ले सकता हूँ dotted और dash dot और भी कई lines यह कैसे करते हैं, मैं आपको यहाँ पर एक example देखे दखाता हूँ यहाँ पर मैं clc कर लेता हूँ पहले मैं जब plot लिखता हूँ सबसे पहले नहीं x coordinate देने फिर y coordinate और जब कॉमा के बाहर मैं तीसरी चीज़ लिखूँगा वहाँ पर मैं color specify करूँगा और मैं यह specify करूँगा कि मैं solid line चाहता हूँ dotted यहाँ पर मैं चाहता हूँ कि मैं point शो करूँ circle शो करूँ यह x मुआ मैं यहाँ पर r लिखता हूँ तो रेड कलर इसका मतलब plus करता हूँ तो आप देखे कि जब मैं enter करता हूँ तो graph में मेरे क्या changes आती है यह देखे यहाँ पर मेरे पास color भी change हो गया और सारे जो है वो plus sign आ गए अगर मैं चाहूँ तो मैं color change कर सकता हूँ यह मैं art के बज़ाए g करता हूँ अगर यहाँ पर मैं sign भी change कर देता हूँ तो आप देख सकते हैं कि सारे मेरे पास green color कर multiple signs आ गए इसी तरह अगर आप चाहें तो आप अपने graph के अंदर title भी दे सकते हैं वो कैसे देते हैं उसके लिए मैं लिखूँँगा title और bracket के अंदर मैं title का name लिखूँँगा मैं यहाँ पर sign wave लिख देता हूँ तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यह sign wave मेरे पास आ गई है इसी तरह चाहूँ तो मैं x label भी दे सकता हूँ y label यानि मैं x axis के उपर भी text लिख सकता हूँ और y axis पर भी वो कैसे करते हैं मैं यहाँ पर label लिखता हूँ मैं यहाँ पर x label जो है मेरे पार x axis हो टाइम है तो मैं यहाँ पर time लिखता हूँ यह देखे यह मेरे पास time show हो गया इसी तरह मैं y label भी लिख सकता हूँ यहाँ पर मैं amplitude लिखता हूँ आप देख सकते हैं कि x label और y label की command क्या करती है अगर मैं चाहूँ तो मैं अपने graph के अंदर xs भी specify कर सकता हूँ xs की command क्या करती है वो मैं आपको दखाता हूँ यहाँ यहाँ पर मैं यहाँ पर लिखता हूँ एकसे तो xs की command के अंदर आप सबसे पहले x axis का minimum और maximum देतें आप चाहते हैं कि आपका जो graph है वो x axis पे कितना show हो यहाँ पर मैं अपना जो graph है वो मैं चाहता हूँ कि minus 1 से लेके 7 तक x axis दो और y axis जो है वो मेरे पास हो minus 1 से यहाँ पर मैं 2 कर देता हूँ अब जो मैं इंटर करूँगा तो आप देखेगा कि मेरे plot के अंदर मेरे graph के अंदर क्या changes आती है आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरे पास axis चेंज हो गए है यहाँ पर x axis minus 1 से 7 हो गया है और y axis जो है minus 1 से 2 तक हो गया है मीदा आपको axis की command की भी समझ आ गई होगी मैं चाहूँ तो मैं बार भी plot कर सकता हूँ उसके लिए मैं बार लिखूँगा x और y coordinate दोंगा simple आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरे पास bar graph ड्रॉफ हो गया है sine wave का इसी तरह और भी कई options हैं मैं चाहूँ तो stem plot कर सकता हूँ यहाँ पर मेरे पास stem plot हो गया stem के अंदर क्या है कि मेरे पास discrete points आ गए है आप चाहें तो यहाँ पर tools यूज़ करके भी plot कर सकते हैं तो उसके पहले मैं CLC कर देता हूँ यहाँ पर आप उपर जाएं plots में इसको मैं नीचे कर देता हूँ यहाँ पर मैं नीचे place कर देता हूँ ताकि आपको graph सही से नदर है अब अगर आप tools यूज़ करके plot करना चाहते हैं तो आपको सबसे पहले यह करना होगा कि plots में जाना होगा और उसके बाद आपको जिस variable के मुझे x-axis पर points चाहें वो मैं सबसे पहले select करूँगा workspace के अंदर यहाँ पर मुझे x-coordinate के जो points हैं वो x-axis पर चाहें तो मैं सबसे पहले इसको select करूँगा फिर मुझे जो y-axis पर points चाहें मैं उस variable को select करूँगा मैं control का button दुबाग के y coordinate पे click करूँगा तो यहाँ पे मेरे पास दोनों select होगे फिर आपने जो सा graph plot करना है जिस category का उसको आप select करेंगे यहाँ पर अगर मैं चाहता हूँ यहाँ पर मैं simple plot करता हूँ इसको select करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरे पास simple plot होगे मैं चाहूँ तो यहाँ पर area graph यूज़ कर सकता हूँ यह इस type का है इसी तरह और भी कई categories आपके पास मजूद है यहाँ पर मैं चाहूँ तो stay graph यूज़ कर सकता हूँ अगर आप देखें तो यहाँ पर मेरे पास stay graph आगे आप जो सी category चाहें या जो सा आपको graph plot करना है आप simple वो select कर दें यहाँ पर आपके पास कई category शो हो रही है और यह two dimension plot हो इसी तरह अगर आप three dimension में plot चाहते हैं यानि आप three-d plot चाहते हैं तो वो कैसे करेंगे three-d plot के लिए three-d plot के लिए आपको तीन axis चाहें x axis, y axis and z axis तो इसी तरह आपको तीन coordinates चाहें x-Coordinate, y-Coordinate and z-Coordinate तो यहाँ पर मैं दो coordinates तो हैं तो मैं एक और coordinate बना लेता हूँ मैं यहाँ पर z coordinate ले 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 दो हूँ और उसके अंदर मैं store मैं x coordinates का जो point सा उनका cause लेके वो z coordinate के अंदर store करा देता हूँ अब मैं 3D plot चाता हूँ तो मैं उसके लिए plot 3 लिखूंगा जो मुझे x axis पर point जाए हैं वो सबसे पहले मैं लिखूंगा यहाँ पर मैं x coordinate लिखूंगा इसी तरह जो y axis पर point चाहिए हैं मैं वो variable लिखूंगा और इसी तरह z axis पर जो मुझे points चाहिए हैं वो मैं सबसे पहले मुझे x axis point चाहिए फिर comma के बाद मैं y axis points एंटर करूंगा और फिर comma के बाद मैं z axis point एंटर करूंगा तो यहां पर एंडर करता हूँ, तो यह मेरे पास 3D plot आगे, अगर आप इस button को select करते हैं, तो मैं यहां पर इसकी position भी change कर सकता हूँ, यह देखिए, यह मेरे पास 3D plot आगे, इसको मैं just position में चाहूँ, place कर सकता हूँ. आज हमने इस video के अंदर क्या क्या सीखा, हम लोग ने help की command देखिए कर क्या क्या करती है, और साथ ही फिर हमने simple plot की command देखिए, फिर हमने link space की command देखिए कर क्या मतलब है और यह क्या करता है. फिर हम लोग ने अपने graph के अंदर title place किया कि title किस ना place करते हैं और साथ ही हमने ये भी देखा कि हम x label और y label कैसे place कर सकते हैं फिर हम लोग ने axis की command देखी कि उसका क्या काम है उसको हम किस ना use कर सकते हैं और साथ ही end में हमें लोग ने 3D plot देखा, कि हम लोग 3D plot किस तरह कर सकते हैं. Thank you for watching this video, I hope you like it and please subscribe our channel.